तो चलिए दोस्तों स्टार्ट कर देते हैं। Valuation under custom master diagram आपके सामने है। How to find out the assessable value. तो दोस्तों असेसेबल वैल्यू कैसे निकाली जाती है? तो सबसे पहले भैया रूल 11 में डिक्लेरेशन होती है, क्वांटिटी वैल्यू की डिक्लेरेशन दी जाती है। ये सारे वैल्यूएशन रूल हैं, इंपोर्ट वैल्यूएशन रूल है। जो भी 11 में डिक्लेरेशन होगी उसको 12 में रिजेक्ट किया जा सकता है। डिक्लेरेशन अगर एक्सेप्ट हो जाएगी बहुत अच्छी बात है। रूल 3-2 की चारों कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, केवल एक्सेप्ट होने से काम नहीं चलेगा, कंडीशन का फुलफिल होना जरूरी है। अगर ऑफिसर चाहे तो दोस्तों रिजेक्ट भी कर सकता है, अगर रिजेक्ट कर देगा तो सीधा 3-4 में आ जाओ। रूल 3-4 कहता है सीक्वेंशियली रूल नंबर 4 से लेकर 9 को यहां पर फॉलो करो, राइट। बात समझ में आई आपको? तो दोस्तों अगर हमने चारों कंडीशन फुलफिल कर दी है जो कि रूल नंबर 3-2 में बताई गई है, तो भैया हमें रूल नंबर 3-1 के अकॉर्डिंग ट्रांजैक्शन वैल्यू को बेस बनाना पड़ेगा। ट्रांजैक्शन वैल्यू कभी भी अकेले बेस नहीं बनेगी, उसमें हमको रूल नंबर 10 के एडजस्टमेंट भी करने पड़ेंगे, 10-1 और 10-2। 10-1 10-2 बहुत इंपॉर्टेंट है, 10-1 का डेटा होने पर ही एडजस्टमेंट होगा, 10-2 का डेटा हमेशा एडजस्ट करना पड़ेगा। अगर एक्चुअल है तो एक्चुअल बेसिस पर, और अगर एक्चुअल नहीं है दोस्तों तो नॉशनल बेसिस पर। दोस्तों रूल नंबर 4 से 9 क्या है? रूल नंबर 4 आइडेंटिकल गुड्स की वैल्यू को बेस बनाने के लिए बोलता है। रूल नंबर 5 सिमिलर गुड्स की वैल्यू को बेस बनाने के लिए बोलता है। Rule number 7 deductive value method के बारे में बताता है। Rule number 8 computed value method के बारे में बताता है। रूल नंबर 9 आपको बेस्ट जजमेंट बताता है कि भाई बेस्ट जजमेंट जो होगा वो बेस्ट जजमेंट के अकॉर्डिंग हम वैल्यू को निकाल कर चलेंगे। दोस्तों ये एक बहुत अच्छा चार्ट है जिसमें मैंने एफओबी और सीआईएफ बताई है। एफओबी का मतलब होता है पानी से पानी में, पानी से पानी में। इंडिया के बाहर जहां से आप सामान इंपोर्ट कर रहे हो तो वहां फॉरेन पोर्ट पर जब सामान को शिप में चढ़ा दिया जाता है तो शिप में चढ़ाने के बाद जो भी कॉस्ट होती है उसे हम एफओबी बोलते हैं, फ्री ऑन बोर्ड। इसका मतलब भैया इसमें लोडिंग चार्ज इंक्लूड हो चुका है। दोस्तों एफओबी में जब हम फ्रेट ऐड करते हैं रास्ते का, जब हम इंश्योरेंस ऐड करते हैं रास्ते का, तो सीआईएफ वैल्यू निकल कर आती है। दोस्तों ये सीआईएफ वैल्यू कहां पर होती है? इंडिया के पोर्ट पर होती है, पानी के अंदर होती है। अभी माल बाहर उतरा नहीं है, अनलोडिंग चार्जेस ऐड नहीं होंगे दोस्तों, राइट। तो सीओएफ, एफओबी और सीओएफ मैंने बताई। एक्स फैक्ट्री प्राइस होती है दोस्तों, जहां से माल ला रहे हो उस फैक्ट्री में जो मैन्युफैक्चरर की कॉस्ट है वो हम यहां पर लेंगे, साथ में जो मैन्युफैक्चरर का मार्जिन है, उस मार्जिन को भी हम यहां पर लेकर चलेंगे। एफएएस क्या होता है? Free along side. Free along side का क्या मतलब है? Ex factory plus local freight plus local taxes. जो एक्स फैक्ट्री प्राइस है वो ले लो, वहां का जो लोकल खर्चा है, टैक्स है, फ्रेट है, वो ऐड कर लो। एफओबी मैं बता चुका हूं दोस्तों, जो एफएएस है उसमें लोडिंग चार्जेस और एक्सपोर्ट ड्यूटी अगर है उस कंट्री की वो जोड़ दो, मतलब शिप के अंदर आने तक का पानी के अंदर जो अमाउंट है वो होगा। सीआईएफ भी पानी में होगा, ये इंडिया के पोर्ट पर सामान आ चुका है, तो एफओबी में जब हम इंश्योरेंस और फ्रेट ऐड कर देते हैं तो सीआईएफ वैल्यू निकल कर आ जाती है। सेक्शन 14 क्या बोलता है दोस्तों? इंपोर्टेड और एक्सपोर्ट गुड्स की वैल्यू क्या लोगे? ट्रांजेक्शन वैल्यू लेंगे sir. Transaction value should be the basis. Sir export value का मतलब क्या होता है भैया? प्राइस एक्चुअली पेड और पेबल। ट्रांजेक्शन वैल्यू क्या होती है इन रिलेशन टू एक्सपोर्ट? तो प्राइस एक्चुअली पेड और payable for goods when sold for export from India for delivery at the time and place of exportation, buyer and seller are not related, price is the sole consideration for sale. तो ये सारी चीजें होती है जिन्हें हम एक्सपोर्ट गुड्स बोलकर चलते हैं। तो I think दोस्तों समझ में आया होगा। इंपोर्टेड गुड्स क्या होता है? जब कोई भी सामान इंपोर्ट करोगे तो at the time and place of importation, दोस्तों प्लेस ऑफ एक्सपोर्टेशन और प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन, ये दो चीजें बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आपने इनको समझ लिया तो याद हो जाएगा। प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन भी इंडियन पोर्ट है, प्लेस ऑफ एक्सपोर्टेशन भी इंडियन पोर्ट है, तो आपको जो भी प्राइस लेनी है वो इंडिया के पोर्ट की लेनी है दोस्तों। ट्रांजेक्शन वैल्यू में क्या क्या आता है भैया? ट्रांजेक्शन वैल्यू में बहुत सारी अदर चीजें भी जुड़ती है। कमीशन है, ब्रोकरेज है, इंजीनियरिंग है, डिजाइन वर्क है, रॉयल्टी है, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्टेशन है, इंश्योरेंस है, लोडिंग है, अनलोडिंग है, हैंडलिंग है। ये सारी चीजें दोस्तों हमें ट्रांजेक्शन वैल्यू में ऐड करनी पड़ती है, एडजस्ट करनी पड़ती है। What are the conversion rate, exchange rate कौन से दिन की लगाते हो भैया? इंपोर्ट के केस में हमेशा मर जाएंगे मिट जाएंगे, bill of entry under section 46 की लेकर चलेंगे। जो भी हमारा सेक्शन 46 है उस दिन की हम बिल ऑफ एंट्री लेकर चलेंगे, चाहे जल्दी फाइल हुआ हो या लेट फाइल हुआ हो, पहले फाइल हुआ हो बाद में फाइल हुआ हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। जिस दिन 46, याद रखना 46 में जब आप बिल ऑफ एंट्री फाइल करते हो, चाहे डायरेक्ट मेथड हो या इनडायरेक्ट मेथड हो, उस दिन की एक्सचेंज रेट लगाएंगे। और याद रखना बोर्ड वाली लगाएंगे, सीबीआईसी वाली, कहीं आप एसबीआई या आरबीआई की मत लगा देना। एक्सपोर्ट गुड्स में भैया शिपिंग बिल या बिल ऑफ एक्सपोर्ट जिस दिन प्रेजेंट होता है उस दिन की एक्सचेंज रेट होती है। भैया relevant date rate of duty के लिए बिल ऑफ एंट्री होती है, ना कि एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन। मान लो बिल ऑफ एंट्री में गलती हो गई और आप दोबारा उसको रिप्रेजेंट कर रहे हो करेक्शन के बाद, उससे कोई मतलब नहीं है। सेपरेट रेट होती है भैया, बाइंग रेट अलग होती है, सेलिंग रेट अलग होती है। टैरिफ वैल्यू, भैया जब सरकार किसी प्रोडक्ट का टैरिफ वैल्यू फिक्स कर देती है तो ड्यूटी हमेशा टैरिफ वैल्यू पर लगेगी, वहां पर ट्रांजेक्शन वैल्यू का कोई भी रेफरेंस नहीं है। टैरिफ वैल्यू हमेशा ट्रांजैक्शन वैल्यू को ओवरराइड करके चलती है। डेफिनेशन, कंप्यूटेड वैल्यू वो होती है भैया जो हम रूल 8 में निकालेंगे, मैं बताऊंगा आपको। सेम क्लास और काइंड का गुड्स किसे बोलते हैं भैया? सेम क्लास और काइंड का जो गुड्स है उसका मतलब है जो आइडेंटिकल हो, जो सिमिलर हो। आइडेंटिकल क्या होता है भैया? जो हर तरीके से सेम हो, दिखने में सेम हो, फिजिकल कैरेक्टर सेम हो, क्वालिटी रेपुटेशन सेम हो, उसी कंट्री का हो जहां से आप ओरिजिनल इंपोर्टेड गुड्स लाए हो, तो जहां से लाए हो उसी कंट्री का बना हुआ होना चाहिए। Produce by the same person, person भी सेम हो जिसने बनाया हो, लेकिन इतना सेम नहीं चलता, तो कोई दूसरा बनाया है तो भी चलेगा, लेकिन कंट्री ऑफ प्रोडक्शन सेम होनी चाहिए। इंपोर्ट कंट्री सेम नहीं होनी चाहिए, ओरिजिन कंट्री जहां से एक्सपोर्ट हुआ है वो सेम होना जरूरी है। प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन भैया आप नॉर्मली किसको बोलोगे? पोर्ट को बोलोगे, जहां पर सामान को रखा जाता है for the purpose of clearance, for home consumption और deposit in warehouse. Similar goods का मतलब होता है ऐसा गुड्स जो हर तरीके से सेम ना हो, मतलब फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स चेंज हो सकते हैं लेकिन कमर्शियली इंटरचेंजेबल होना चाहिए। कंट्री सेम होनी चाहिए भैया, बनाया भी सेम पर्सन ने हो, अगर अदर पर्सन ने बनाया है तो भी चलेगा। ट्रांजैक्शन वैल्यू क्या होती है? सबसेक्शन 1 ऑफ सेक्शन 14 में बताई गई है। रिलेटेड पर्सन कौन कौन होते हैं? Officer, director, legally recognise partner, employer, employee, any person holding 5% और मोर वोटिंग पावर। ये कोई भी पर्सन दूसरे को कंट्रोल करे डायरेक्टली और इनडायरेक्टली, थर्ड पर्सन दो कंपनीज को कंट्रोल कर ले या थर्ड पर्सन को कंट्रोल कर ले दो कंपनीज, या members of the same family will be treated as related person. भैया पर्सन में लीगल पर्सन भी आते हैं, कंट्रोल स्टैब्लिश माना जाएगा अगर 51% या उससे ज्यादा शेयर होल्डिंग है आपकी किसी अदर कंपनी में। तो भैया सीधी सी बात है, रूल 3(1 क्या कहता है? इंपोर्टेड गुड्स की वैल्यू हमेशा ट्रांजैक्शन वैल्यू होगी adjusted in accordance with provisions of rule 10। 3(2 क्या है भैया? 3(2 ये कहता है कि जब भी सामान लाओगे चार कंडीशन पूरी होगी तभी हम ट्रांजैक्शन वैल्यू को बेस बनाएंगे। पहली कंडीशन है भैया उसके यूज पर कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं होना चाहिए जो सामान इंडिया में लाए हो। अच्छा, कुछ रेस्ट्रिक्शन वैलिड होते हैं जैसे required by law, public authority, limit the geographical area, do not substantially affect the value. तो ऐसे रेस्ट्रिक्शंस को वैलिड माना गया है। No condition which a value can not be determined, no part of subsequent, ऐसी कोई कंडीशन नहीं होनी चाहिए कि वैल्यू नहीं निकल सके। भैया बायर और सेलर, बाद में बायर जो है सेलर को कोई अदर बेनिफिट दे, नहीं देना चाहिए, अगर दे रहा है तो एडजस्टमेंट होना जरूरी है। बायर सेलर रिलेटेड नहीं होनी चाहिए। अगर ये चार कंडीशन पूरी होंगी भैया तब ही, तब ही दोस्तों ट्रांजैक्शन वैल्यू असेसेबल वैल्यू बनेगी। 3(3 क्या बोलता है? रूल 3(3 कहता है भैया कि अगर रिलेशन होने के बाद भी अगर रिलेशन होने के बाद भी प्राइस इफेक्टेड नहीं होती है, प्राइस इन्फ्लुएंस नहीं होती है, तो हम ट्रांजैक्शन वैल्यू को ही असेसेबल वैल्यू मान लेंगे, या हमने जो प्राइस डिक्लेयर करी है वो नीचे बताई गई वैल्यू के बराबर हो, नियर बाई हो, identical, similar, deductive value, computed value इसके बराबर हो। कुछ माइनर क्वांटिटी डिफरेंस यहां पर हो सकते हैं, वो एक अलग मैटर है। तो अगर आप ये प्रूव कर देते हो कि हाँ भाई प्राइस बिल्कुल लगभग बराबर है तो हम कोई दिक्कत नहीं है। थ्री फोर क्या बोलता है, अगर वैल्यू आप ऊपर बताए गए सब रूल वन में नहीं निकाल पाओगे तो भैया फिर आपको वैल्यूएशन रूल्स लगाने पड़ेंगे, वो भी चार से लेके नौ तक। रूल नंबर चार आइडेंटिकल गुड्स की प्राइस को बेस बनाने के लिए बोलता है। आइडेंटिकल गुड्स भी सेम टाइम पर ही इंपोर्ट होना चाहिए, ट्रांजैक्शन वैल्यू एक्सेप्ट नहीं की जाएगी आइडेंटिकल की अगर आइडेंटिकल खुद ही प्रोविजनली असेस हुआ है। डिफरेंस को एडजस्ट करना पड़ेगा, कमर्शियल लेवल और quantity level, cost and charges जो रूल टेन टू में है उनके एडजस्टमेंट भी जरूरी है। एक से ज्यादा ट्रांजैक्शन वैल्यू आने पर अगर आइडेंटिकल गुड्स एक से ज्यादा है, ट्रांजैक्शन वैल्यू उनकी जो भी है वो एक से ज्यादा है, तो लोवेस्ट, ओ माय गॉड, इस बार डिपार्टमेंट ने असेसी की कैसे सोच ली, लोवेस्ट को बेस बनाना पड़ेगा दोस्तों, लोवेस्ट को बेस बनाना पड़ेगा, कम प्राइस को बेस बनाना पड़ेगा। रूल नंबर पांच क्या बोलता है, transaction value of similar goods. अगर दोस्तों आइडेंटिकल गुड्स की प्राइस सही नहीं है तो हमें इसको सिमिलर गुड्स पर ले जाना पड़ेगा, राइट। और रूल नंबर चार, बाकी जो कंडीशन है वो मुटेटिस मुटेंडिस आपको दिख जाती है। रूल नंबर सिक्स कहता है कि भैया अगर तीन चार पांच नहीं लगता है तो सेवन और एट लगेगा। अच्छा, सेवन और एट के ऑर्डर को आप चेंज भी कर सकते हो, ठीक है, by the approval of PO. Rule seven deductive value की बात करता है। भैया डिडक्टिव वैल्यू का मतलब होता है कि सुनो, आप इंडिया में माल इंपोर्ट करके लाए और अब आप उसको इंडिया में बेच रहे हो, तो जब इंडिया में बेचोगे आगे आने वाले नब्बे दिन, मैंने इसमें लिखा नहीं है, आप चाहो तो लिख लेना, आगे आने वाले नाइन्टी डेज में अगर आप उसको कभी भी बेचोगे तो जब सबसे ज्यादा ग्रेटेस्ट क्वांटिटी में आप माल को बेचोगे तो उसकी जो यूनिट प्राइस होगी that should be the basis. लेकिन दोस्तों उसमें आपको एडजस्टमेंट करना है क्योंकि वो बाद की प्राइस है, पोर्ट प्लेस ऑफ इंपोर्टेशन के बाद की प्राइस है, तो आपको उसमें कमीशन, कोई भी एडिशन है, ट्रांसपोर्ट है, इंश्योरेंस है, कस्टम ड्यूटी है, इन सब का एडजस्टमेंट करना पड़ेगा। उसे हम बोलते हैं deductive value method. Rule eight computed value method है। कंप्यूटेड वैल्यू मेथड आपको ये कहती है कि जो भी इंपोर्टेड गुड्स होते हैं उनकी वैल्यू निकालने के लिए भैया आपको जीरो से, मतलब जो एक्सपोर्टिंग कंट्री है वहां से स्टार्ट करना पड़ेगा, सारी कॉस्ट लेनी पड़ेगी, profit margin, expenses, everything should be added and all the other expenses, ठीक है। रूल नंबर नाइन रेजिडुअल है, वो ये कहता है कि बेस्ट जजमेंट करो, अगर ऊपर वाले रूल नहीं लग पाते हैं तो जो भी रीजनेबल मीन्स है ऑफिसर के उन्हें इस्तेमाल करो और भैया वैल्यू को निकाल कर बताओ। ये काम करेगा कौन? ऑफिसर करेगा। और बता दूं भैया, ऐसा कुछ नहीं है कि कुछ भी ले लो, कुछ भी ले लो, ऐसा नहीं है मेरे भाई। यहां पर आपको ऑफिसर को देखना होता है, अपने रीजनेबल मींस का इस्तेमाल करना होता है, और कोई भी ऐसी प्राइस नहीं होनी चाहिए कि भाई आप आर्बिट्रेरी प्राइस ले रहे हो, है ना, ऐसा सब कुछ नहीं होना चाहिए। रूल 10 एडजस्टमेंट रूल है कॉस्ट एंड सर्विस का। रूल 10(1 में कुछ एडजस्टमेंट्स होते हैं जो कि अगर क्वेश्चन में दिए हैं तो आपको करने पड़ेंगे। जितने भी बायर खर्चे करता है in relation to imported goods वो ऐड करने पड़ते हैं। कमीशन ब्रोकरेज हो, कंटेनर हो, पैकिंग हो, लेकिन याद रखना दोस्तों कमीशन में बाइंग कमीशन को ऐड नहीं करना है। बाइंग कमीशन क्या होता है, that is very important. Importer को इंडिया के बाहर रिप्रेजेंट अगर कोई बंदा करेगा और वो कमीशन लेगा तो हम उसको बोलते हैं बाइंग कमीशन, और वो कभी भी इंपोर्टेड गुड्स की प्राइस में ऐड नहीं किया जाएगा। Okay, point number B, supply directly और इनडायरेक्टली बाय द बायर और फ्री ऑफ चार्ज और एट रिड्यूस कॉस्ट। तो कोई भी सप्लाई अगर आप करते हो, चाहे वो फ्री ऑफ चार्ज करो चाहे रिड्यूस कॉस्ट पर करो, तो भैया उसे भी हम यहां पर ऐड करेंगे। अगर इंपोर्टर ने कोई सामान खरीदा और पहले एक्सपोर्टर को भेजा, फ्री ऑफ कॉस्ट भेजा, कम प्राइस पर भेजा, तो जब तक उसकी प्राइस ऐड नहीं होगी दोस्तों इंपोर्टेड गुड्स की वैल्यू सही तरीके से नहीं निकलेगी। मटीरियल हो, कंपोनेंट हो, पार्ट्स हो, टूल्स हो, डाइज हो, मॉल्ड्स हो, मटीरियल कंज्यूम्ड हो, इंजीनियरिंग हो, डेवलपमेंट हो, डिजाइन वर्क हो, ये सारे खर्चे जो इंपोर्टर ने पहले किए हैं और एक्सपोर्टर को भेजे, इन्हें ऐड करना पड़ता है। सी पॉइंट क्या बोलता है, रॉयल्टी लाइसेंस फीस ऐड होती है जो भी इंपोर्टेड गुड्स के रिलेशन में पे की गई है, चाहे इंपोर्ट करने के बाद ही आपने पे की हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो रिप्रोडक्शन करने की रॉयल्टी है, ध्यान रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, इसे हम ऐड नहीं करेंगे दोस्तों। रिप्रोडक्शन का मतलब है जिसका इंपोर्टेड गुड्स से कोई लेना देना नहीं है। अगर आप इंडिया में इंपोर्ट करने के बाद उसको रीसेल करते हो इंडिया में और फिर प्रॉफिट में से कुछ हिस्सा बायर को देते हो दोस्तों, तो वो भी अगर इंपोर्टेड गुड्स से रिलेटेड है तो ऐड होना चाहिए। बाकी कोई भी पेमेंट जो इंपोर्टर करेगा एक्सपोर्टर को in relation to import of goods, चाहे वो एक्सपोर्टर को डायरेक्टली कर दे या एक्सपोर्टर के कहने पर किसी थर्ड पार्टी को इंपोर्टर पेमेंट कर दे, इट शुड बी दोस्तों, इट शुड बी एडेड, उसे हमेशा ऐड करना ही पड़ेगा, बिल्कुल करना पड़ेगा दोस्तों। नोट, रॉयल्टी हो, लाइसेंस फीस हो, भैया ये ऐसी है, इंपोर्ट के बाद भी अगर आपने दी है तो पे कर, ऐड करनी पड़ेगी। 10-2 my dear friends, very very important rule 10-2।
टेन टू के अंदर भैया तीन दो एडजस्टमेंट होते हैं, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट और इंश्योरेंस। अगर एक्चुअल है तो एक्चुअल जोड़ दो एफओबी में, एक्चुअल नहीं है तो नॉशनल बेसिस पर ऐड करो। भैया ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट अकेले नहीं है, साथ में लोडिंग अनलोडिंग हैंडलिंग भी जुड़ा हुआ होता है। लेकिन ये सारी कॉस्ट कहां तक लेते हैं? Up to the place of importation. Insurance भी कहां तक लेते हैं? Up to the place of importation. तो सर अगर ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट क्वेश्चन में है तो भैया है तो बहुत अच्छी बात है, वही लेना, नहीं है तो एफओबी का 20% लेना पड़ेगा। मानो तो ठीक, मानना पड़ेगा, जबरदस्ती है। ऐसे ही जो क्लॉज भी है कॉस्ट ऑफ इंश्योरेंस, अगर वो असर्टेनेबल है तो बहुत अच्छी बात है, और अगर वो असर्टेनेबल नहीं है तो एफओबी का 1.125% लेना ही पड़ेगा। बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया। पॉइंट नंबर थ्री, अगर माल बाई एयर इंपोर्ट हुआ है और एक्चुअल कॉस्ट भी क्वेश्चन में है, लेकिन ध्यान रखना एयर के मामले में अगर एक्चुअल कॉस्ट एफओबी के 20% से ज्यादा है तो भैया उसे लिमिट कर देना, रेस्ट्रिक्ट कर देना और एफओबी के 20% से ज्यादा नहीं लेना दोस्तों। और अगर सामान इंडिया के बाहर से आया, पहले किसी पोर्ट पर आया, फिर वहां से दूसरे पोर्ट पर लेकर जा रहे हो, तो जो भी इंश्योरेंस, ट्रांसपोर्टेशन, लोडिंग, अनलोडिंग है वो सब एक्सक्लूड कर देना। केवल इंडिया में इंपोर्ट करने तक का ही जुड़ेगा, इंडिया के अंदर इधर से उधर घुमा रहे हो वो ऐड नहीं होगा। लेकिन पॉइंट नंबर पांच बहुत इंपॉर्टेंट है, मदर वेसल जो इंडिया के पोर्ट पर नहीं आ पाया, जगह नहीं मिलेगी, साइज बहुत बड़ा है वेसल का, तो छोटी छोटी बोट सामान लेने जाएंगी, सामान लेकर आएंगी। छोटी छोटी बोट को हम क्या बोलते हैं? लाइटर, बार्ग। तो भैया सामान को इंडिया के पोर्ट पर जब लाया जाएगा तो वो जो लाइटरेज और बार्ग चार्जेज है, that is the part of transportation cost, add करना पड़ेगा up to the place of importation है। Point number six, very very important, question आ सकता है, ध्यान से सुनिएगा भैया, ध्यान से सुनो। इंपोर्टेड गुड्स की प्राइस वही होंगी जो कॉन्ट्रैक्ट में गिवन है। अगर आपने बाद में सामान इंपोर्ट किया, प्राइस चेंज हो गई, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। At the time of contract जो भी प्राइस लिखी गई है that should be the basis, है ना। पोस्ट इंपोर्टेशन खर्चे कभी भी ऐड नहीं होते हैं दोस्तों, वो तभी ऐड होते हैं when it is a condition of sale, when it is a condition of sale, when it is related to imported goods and it is a condition of sale. Rule 11, declaration importer करता है इंफॉर्मेशंस का, है ना, जितने भी स्टेटमेंट होते हैं, डॉक्यूमेंट होते हैं, पीओ को पावर दिया गया है कि वो उस इंफॉर्मेशन को चेक करे, उसकी एक्यूरेसी को चेक करे, उसके ट्रुथ को चेक करे, कॉन्फिस्केशन, पेनल्टी लगाए, प्रोसिक्यूशन। दोस्तों अगर इंफॉर्मेशन गलत है, अगर सूचना गलत है तो पेनल्टी ठोके, प्रोसिक्यूशन करे, ये सारे पावर दोस्तों इंपोर्टर को दिए गए हैं। रूल नंबर 12 में रिजेक्शन पावर होता है। ओहो, अगर, अगर आपकी प्राइस एक्सेप्ट नहीं हो सकती तो ऑफिसर उसको रिजेक्ट कर सकता है।
अच्छा है ना, रिजेक्ट करने का पावर है, लेकिन रीजन बताना पड़ेगा रिजेक्ट करने का। क्या क्या पावर सर, क्यों रिजेक्ट कर देते हैं, ऐसी क्या बात है? अरे आप जो सामान लाए हो उसके कंपैरिजन में जो आइडेंटिकल सिमिलर है उनकी प्राइस ज्यादा है, आपको डिस्काउंट ज्यादा दिए जा रहे हैं, आपको स्पेशल डिस्काउंट ज्यादा दिया जा रहा है, आप पैरामीटर सही डिक्लेयर नहीं करते हो, आप पैरामीटर को छिपाते हो, आप मैनिपुलेशन करते हो। ओ my God, अब तो डिपार्टमेंट पकड़ेगा आपको। अदर पॉइंट्स भैया, आईसीडी इंडिया में ही होता है, डमी पोर्ट होता है, तो पोर्ट से आईसीडी, पोर्ट से पोर्ट, पोर्ट से CFS, container freight station, airport से एयरपोर्ट का जो चार्जेस है वो कभी भी ऐड नहीं होता है, उसे एक्सक्लूड माना जाता है। भैया ध्यान रखना, वेयर हाउस में आपने गुड्स को जमा कराया, क्लियर अभी नहीं हुआ है गुड्स, उससे पहले अगर आप उसको बेच देते हो तो ट्रांजेक्शन वैल्यू वो नहीं लेंगे। It is defined when it is sold for export to India. It cannot be that export of goods is not complete. So goods का एक्सपोर्ट कंप्लीट माना जाएगा और यहां हम सेक्शन 14 के अकॉर्डिंग वैल्यू को निकाल कर चलेंगे। एक्सपोर्ट वैल्यूएशन रूल बड़े सिंपल है भैया, इंपोर्ट वैल्यूएशन रूल अगर याद है तो एक्सपोर्ट रूल तो अपने आप हो जाते हैं, अपने आप हो जाते हैं मेरे भाई, अपने। और वेरी सिंपल है। अगर इंपोर्ट वैल्यूएशन रूल 1 2 3 है तो एक्सपोर्ट भी 1 2 3 है। इंपोर्ट रूल 4 और 5 है, आइडेंटिकल सिमिलर, एक्सपोर्ट ऑटोमेटिकली 4 है, एक ही में दोनों है। उधर रूल 8 है, इधर रूल नंबर 5 है, है ना। रूल 9 है, इधर रूल नंबर 6 है। उधर रूल 11 है इंपोर्ट का, इधर एक्सपोर्ट का रूल 7 है। उधर रूल 12 है, इधर रूल 8 है। भैया ये क्या कर रहे हो जी? बिल्कुल सही बोल रहा हूं, जो इंपोर्ट में पढ़ाना वो एक्सपोर्ट में है। सच बता रहा हूं यार, कसम, मतलब क्या बोलूं मैं आपको, बिल्कुल लाइन टू लाइन मिला लो, वर्ड टू वर्ड मिला लो यार, बिल्कुल सेम है, बस वहां 1 से 12 है, यहां 1 से 8 है। बहुत सिंपल है दोस्तों, ऐसे याद कर सकते हो। Thank you so much for watching this video. Tata bye bye, मिलते हैं दोस्तों फिर एक नए वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, टाटा बाय बाय।